हेलो एथलीट्स, क्या आप जानते हैं ऐसा कौन सा टेस्ट है जिसकी मदद से सिर्फ पाँच मिनट में हम अपने हार्ट की इफिशियंसी यानी हार्ट की फिटनेस को चेक कर सकते हैं? अगर आप सोच रहे हैं Harvard step up test के बारे में तो आप बिल्कुल सही सोच रहे हैं। आज हम जानेंगे Harvard step up test क्या होता है और इसको करने के लिए कौन सा प्रोसीजर अपनाना होता है। साथ में हम इससे रिलेटेड दो न्यूमेरिकल क्वेश्चन को भी सॉल्व करेंगे। और इस वीडियो लेक्चर के नोट्स का लिंक, टाइप नोट्स और हैंड रिटन दोनों तरह के नोट्स का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दे रहा हूं। इस वीडियो को देखने के बाद उन नोट्स को भी आप एक बार जरूर देख लें। और हाँ फ्रेंड्स, अगर आप क्लास इलेवेंथ या ट्वेल्थ में हैं और आप मैथमेटिक्स की प्रिपरेशन करना चाहते हैं तो बहुत ही knowledgeable teacher Shri Sunil Kumar sir द्वारा बहुत ही अच्छे वीडियो लेक्चर बनाए गए हैं। उन वीडियो का लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दे रहा हूँ, उन वीडियो को भी आप जाकर देख सकते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। किसी भी टेस्ट को डिस्क्राइब करने के लिए हमें इन पांच हेडिंग की ज़रूरत होती है। सबसे पहला है इंट्रोडक्शन। ईयर 1943 में फिजियोलॉजिस्ट लुसियन ब्रोहा और उनके सहयोगियों द्वारा मिलकर इस टेस्ट को हार्वर्ड यूनिवर्सिटी की लेबोरेटरी में डेवलप किया गया। क्योंकि इस टेस्ट को हार्वर्ड यूनिवर्सिटी की लेबोरेटरी में डेवलप किया गया, इसलिए इस टेस्ट को Harvard step up test के नाम से भी जाना जाता है। अगर इस टेस्ट के पर्पस की बात की जाए तो ये किसी इंडिविजुअल के Aerobic फिटनेस और cardiovascular fitness को मेजर करता है। कार्डियोवैस्कुलर फिटनेस यानी इसमें एक वर्ड कार्डियोवैस्कुलर आया है, कार्डियो रिलेटेड है हार्ट से और वैस्कुलर रिलेटेड है ब्लड वेसल से। मीन्स इस टेस्ट में किसी इंडिविजुअल की रिकवरी रेट को चेक किया जाता है, जिससे उसके हार्ट और ब्लड वेसल्स की इफिशियंसी पता चलती है। साथ में हम उसके हार्ट की फिटनेस और Aerobic फिटनेस को मेज़र कर लेते हैं। और इस टेस्ट को कराने के लिए हमें इक्विपमेंट की ज़रूरत होती है। अगर इस टेस्ट को मेल परफॉर्म कर रहा है तो उसके लिए चाहिए हमें 20 इंच का बॉक्स, और अगर इस टेस्ट को फीमेल परफॉर्म कर रही हैं तो उनके लिए चाहिए हमें 16 इंच का बॉक्स। साथ में हमें चाहिए होगा स्टॉप वॉच, मेट्रोनॉम और एक असिस्टेंट या हेल्पर की ज़रूरत होगी। अब इसके हम प्रोसीजर की बात करते हैं। सबसे पहले सब्जेक्ट को अच्छी तरह से वार्म अप कर लेना है, उसके बाद उसे जिम बेंच के पास आकर खड़े हो जाना है। अब एथलीट को 30 स्टेप पर मिनट की स्पीड से जिम बेंच के ऊपर लगातार 5 मिनट के लिए स्टेप अप और स्टेप डाउन करना होता है। इसमें स्पीड को मेंटेन करना इंपॉर्टेंट होता है। एक मिनट में 30 स्टेप करने होते हैं, यानी टोटल 5 मिनट में उसे 150 स्टेप को कंप्लीट करना होता है। इस स्पीड को मेंटेन करने के लिए मेट्रोनॉम का इस्तेमाल किया जा सकता है। अगर मेट्रोनॉम नहीं है तो हेल्पर या असिस्टेंट उन्हें अप अप और डाउन डाउन की कमांड भी दे सकते हैं। इसमें कदमों की ताल चार के काउंट में होती है। इसका मतलब है पहले काउंट में पहला लेग जिम बेंच के ऊपर, दूसरे काउंट में दूसरा लेग जिम बेंच के ऊपर। अब हमें रिटर्न होना है तीसरे काउंट में पहला लेग जमीन पर और चौथे काउंट में दूसरा लेग जमीन पर। इस प्रक्रिया को टोटल पाँच मिनट के लिए दोहराना है और इस पूरी प्रक्रिया में बॉडी स्ट्रेट होनी चाहिए, बैक स्ट्रेट होनी चाहिए। टेस्ट को कंप्लीट होने पर यानी पाँच मिनट कंप्लीट होने पर हम सब्जेक्ट को चेयर पे रेस्ट करने के लिए बैठा देते हैं। अब हमें सब्जेक्ट की तीन बार पल्स को मेज़र करना है। मीन्स टेस्ट खत्म होने के बाद सब्जेक्ट को एक मिनट का रेस्ट दिया जाता है। उसके बाद उसकी पहली पल्स को एक मिनट से डेढ़ मिनट के बीच में मेज़र करके नोट कर लिया जाता है। दूसरी पल्स उसकी दो मिनट से ढाई मिनट के बीच में मेज़र किया जाता है और तीसरी पल्स को तीन मिनट से साढ़े तीन मिनट के बीच में मेज़र कर लिया जाता है। अब इस पल्स को मेज़र करने के तरीके क्या हैं, मैं आपको मैनुअल मेथड बताता हूं। हम पल्स को दो जगह से मेज़र कर सकते हैं। पहला है रेडियल आर्टरी से, दूसरा है कैरोटिड आर्टरी से। रेडियल आर्टरी होती है हमारे रिस्ट के पास। हमें इंडेक्स फिंगर और मिडिल फिंगर को इस तरह से हाथ के पास प्लेस करना है और 30 सेकंड के लिए पल्स को मेज़र कर लेना है। दूसरा तरीका है कैरोटिड आर्टरी से। कैरोटिड आर्टरी होती है हमारी गर्दन के पास, वहाँ भी आप अपने मिडिल फिंगर और इंडेक्स फिंगर को इस तरह से प्लेस कर सकते हैं और सामने वॉच रख के इस तरह से आप 30 सेकंड के लिए पल्स को मेज़र कर सकते हैं। अब बात करते हैं इसकी स्कोरिंग के बारे में। इसके लिए हमें फिटनेस इंडेक्स स्कोर निकालना होता है। इसके लिए हमारे पास दो फॉर्मूले होते हैं, एक होता है लॉन्ग फार्मूला, दूसरा है शॉर्ट फार्मूला। लॉन्ग फार्मूले का इस्तेमाल जब किया जाता है जब हमने सब्जेक्ट की तीन बार पल्स को काउंट करके नोट किया हुआ है, और शॉर्ट फार्मूले का इस्तेमाल जब किया जाता है जब हमने सब्जेक्ट की केवल एक बार ही पल्स को मेज़र किया है और उसको नोट किया है। लेकिन अच्छे रिजल्ट के लिए रिकमेंड ये किया जाता है कि हम लॉन्ग फार्मूले का इस्तेमाल करें। तो पहले देखते हैं लॉन्ग फार्मूला। लॉन्ग फार्मूला है इसका 100 into test duration in second divided by 2 into sum of pulse in recovery period. अब बात करते हैं शॉर्ट फार्मूले की। इसका शॉर्ट फार्मूला है 100 into test duration in second divided by 5.5 into pulse count between 1 to 1.5 minute after exercise. इससे हमें फिटनेस इंडेक्स स्कोर मिल जाता है। अब इस स्कोर को हम फिटनेस इंडेक्स स्कोर टेबल के साथ मैच करके देखते हैं। अगर इस टेस्ट को मेल ने परफॉर्म किया है और उसका स्कोर 90 से एबव है, और अगर इस टेस्ट को फीमेल ने परफॉर्म किया है और उसका स्कोर 86 से एबव है, तो उनकी फिटनेस को एक्सीलेंट में रखा जाएगा।
इसे और अच्छे से समझने के लिए हम दो न्यूमेरिकल क्वेश्चन को भी सॉल्व करके देखते हैं। आइए देखते हैं पहला न्यूमेरिकल क्वेश्चन। इसमें 16 ईयर बॉयज़ द्वारा Harvard step up test को 4 मिनट के लिए परफॉर्म किया गया है और उसकी पल्स को तीन बार नोट किया गया है, जो इस प्रकार से है। पहली पल्स एक से डेढ़ मिनट के बीच ली गई है, जिसकी रीडिंग आई है 72 बीट्स। दूसरी पल्स दो से ढाई मिनट के बीच ली गई है, जिसकी रीडिंग आई है 67 बीट्स। और तीसरी और लास्ट पल्स तीन से साढ़े तीन मिनट के बीच में नोट की गई है, जिसकी रीडिंग है 61 बीट्स। क्योंकि इसमें हमारे पास तीनों पल्स अवेलेबल हैं, इसलिए हम इसमें लॉन्ग फार्मूले का इस्तेमाल करेंगे। लॉन्ग फार्मूला है 100 into test duration in second divided by two into sum of pulse counted in recovery. इसका मतलब है तीनों पल्स को हमें नोट करके लिख देना है। अब हमारे पास जो वैल्यू है उसे हम फार्मूले में रख देते हैं। 100 इंटू फोर इंटू सिक्सटी, फोर यहाँ पर टेस्ट ड्यूरेशन है, इसे हमने सेकंड में कन्वर्ट करने के लिए 60 से मल्टीप्लाई किया है, डिवाइडेड बाय टू इंटू तीनों पल्स, पहली पल्स 72, दूसरी पल्स 67 और तीसरी पल्स 61, तीनों को हम ऐड कर देते हैं। आगे हमें मिलता है 24,000 डिवाइडेड बाय टू इंटू टू हंड्रेड। इसे आगे सॉल्व करते हैं तो हमें मिलता है 24,000 डिवाइडेड बाई 400। इसे सॉल्व करते हैं तो हमें वैल्यू मिलता है 60। इस वैल्यू को हम फिटनेस इंडेक्स स्कोर की चार्ट के साथ मिला के चेक करते हैं तो हमें पता चलता है हार्ट की इफिशियंसी लो एवरेज होगी। अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। इसमें सब्जेक्ट ने टेस्ट को 5 मिनट के लिए परफॉर्म किया है और उसकी पल्स को केवल एक बार ही नोट किया गया है एक से डेढ़ मिनट के बीच में, जिसकी वैल्यू आई है 80। हमें इसमें फिजिकल फिटनेस इंडेक्स को कैलकुलेट करना है। क्योंकि इस टेस्ट में केवल एक ही बार पल्स को रिकॉर्ड किया गया है, इसलिए हम यहाँ पर शॉर्ट फॉर्मूले का ही इस्तेमाल कर सकते हैं, जो इस प्रकार से है 100 into test duration in second divided by 5.5 into pulse counted between 1 to 1.5 minutes, यानी केवल एक बार हमने पल्स लिया है उसे हमें यहाँ पर लिख देना है। अब सारी वैल्यू को हम फॉर्मूले में रख देते हैं। 100 इंटू फाइव इंटू सिक्सटी, फाइव है हमारा टेस्ट ड्यूरेशन, इसे हमने 60 से मल्टीप्लाई करके सेकंड में कन्वर्ट कर लिया है, डिवाइडेड बाई 5.5 इंटू एट्टी, एट्टी है हमारा पल्स जो हमने रिकॉर्ड किया था। इसे हम सिंप्लीफाई करते हैं तो 30,000 डिवाइडेड बाई 440 मिलता है और इसे हम जब सॉल्व करते हैं तो हमें वैल्यू मिल जाता है 68.18, जिसका मतलब है हार्ट की इफिशियंसी हाई एवरेज होगी।
इस वीडियो में इतना ही। Physical Education से रिलेटेड किसी भी तरह के नोट्स और किसी भी तरह की जानकारी के लिए आप हमारे Telegram, इंस्टाग्राम और फेसबुक पेज से भी जुड़ सकते हैं, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। और फ्रेंड्स, मेरा ये एफर्ट अगर आपको पसंद आया तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।